जब हम कंप्यूटर चालू करते हैं तो कुछ आम समस्याएँ आती हैं। यहाँ तक कि कभी-कभी हो सकता है कि कीबोर्ड या माउस काम नहीं करते हैं। इन समस्याओं से हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम खुद ही इन समस्याओं को सुलझा सकते हैं। चलिए हम कुछ आम समस्याओं को और उन्हें सुलझाने के तरीकों को देखते हैं। हमने सिस्टम यूनिट और मॉनिटर की पावर आपूर्ति स्विच ऑन कर दी है और सिस्टम यूनिट का पावर बटन दबा दिया है। फिर भी सिस्टम यूनिट का एलईडी चालू नहीं होता है और सिस्टम चालू नहीं हुआ है। इस मामले में हमें दोबारा जाँच करनी होगी कि क्या केबल का कोई कनेक्शन ढीला तो नहीं है। यह सलाह दी जाती है कि उसे हटाएँ और प्लग इन करें और कंप्यूटर चालू करने की प्रक्रिया को दोहराने का प्रयास करें। कंप्यूटर चालू करने के बाद यदि बूट स्क्रीन फिर भी नहीं दिखती है तो जांचें कि क्या मॉनिटर चालू हो गया है। मॉनिटर के कनेक्शन की जाँच करें या दोबारा कनेक्ट करें। कंप्यूटर तो चालू हो गया है, लेकिन हम कीबोर्ड और माउस का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं। इस समस्या के समाधान के लिए हमें चाहिए जाँच करें कि क्या कीबोर्ड या माउस सही पोर्ट से कनेक्ट किया है। कीबोर्ड या माउस के कनेक्टर को जांचें कि क्या वह टेढ़ा, टूटा तो नहीं है या कोई पिन तो गुम नहीं है। अपने कीबोर्ड या माउस को दोबारा कनेक्ट करने का प्रयास करें। अपने कंप्यूटर को दोबारा चालू करें और देखें कि क्या यह सही हुआ है।